क्या तुम अपने मित्र हो या अपने शत्रु हो? अपना भला करना चाहते हो या बुरा करना चाहते हो? खुद को प्यार करते हो या फिर खुद के दुश्मन खुद ही बन गए हो? तुम अपनी उन्नति चाहते हो या अवनति चाहते हो? आगे बढ़ना चाहते हो या पीछे जाना चाहते हो? तो सभी लोग यही कहेंगे कि साहब हम तो अच्छा बनना चाहते हैं, ऊपर उठना चाहते हैं, अपने को प्रेम करना चाहते हैं, अपना, अपने आप को पसंद भी करते हैं। लेकिन कमाल की बात यह है कि आदमी जाना चाहता हो उत्तर की तरफ और मुंह करके चल रहा हो दक्षिण की तरफ। जिस व्यक्ति को स्वयं के प्रति प्रेम है, अपने स्वास्थ्य के प्रति प्रेम है, अपनी सेहत के प्रति प्रेम है, अपने शरीर के प्रति प्रेम है, तो वह चीज कभी नहीं खाएगा जो सेहत बिगाड़ेगी। और अगर वह चीज खाता है जिससे सेहत बिगड़े तो फिर उसको अपना मित्र मानोगे या शत्रु? जिन चीजों से आपकी उन्नति होती हो, आप चाहते तो उन्नति हैं, लेकिन करते वह हैं जिससे आपकी अवनति हो, आप नीचे गिरें, पीछे जाएं। चाहते तो हैं कि मैं मुस्कुराता रहूं, लेकिन कारण सारे वो पैदा कर लिए कि जिससे जिंदगी में उदासी बनी रहे और उदासी को चारों तरफ फेंक भी रहे हो। कहते हैं अपने द्वारा अपना उद्धार स्वयं करना, अपना पतन न करें, क्योंकि आप ही अपने मित्र भी हो और आप ही स्वयं के शत्रु भी हो। जीत लिया गया मन मित्र है, नहीं जीत पाए तो वही मन शत्रु है। जीत बाहर नहीं, जीत अंदर होनी चाहिए। जीतना अपने अंदर है। राजा अपनी दुनिया का आपको बनना है। आपका साम्राज्य आपके अंदर है। आपकी दुर्बलताएं, आपकी कमजोरियां भी आपके अंदर हैं, उन्हीं को तो आपने जीतना है। अपने आलस्य को छोटा मत मान लेना, अपनी लापरवाही को छोटी सी बात मत मान लेना, हंसकर मत टाल देना उसको। उसी आलस्य ने, उसी लापरवाही ने आपको कुछ होने नहीं दिया, सुबह उठने नहीं दिया, ध्यान में बैठने नहीं दिया, सेहत के लिए एक्सरसाइज करने नहीं दी, जहां अवसर मिल रहे थे वहां जाने नहीं दिया। छोटी सी लापरवाही, छोटा सा आलस्य छोटा नहीं है। छोटी सी लापरवाही से रेल दुर्घटनाएं हो जाती हैं, हवाई जहाज दुर्घटनाएं हो जाती हैं, सड़क पर दुर्घटनाएं हो जाती हैं, क्या कुछ हो जाता है, जिंदगी भर आदमी भूल नहीं पाता उन चीज़ों को।
बहुत बड़ा क्षेत्र है आपके जीवन में जो आपके अंदर बसा हुआ है, जिस पर आपका ध्यान नहीं जाता। पूरी दुनिया में, पूरी भीड़ में उलझे हुए हो आप, और आपके अंदर भी एक भीड़ चलती है जिसमें आप खो गए हो। ये जंगल में इतना भटक गए हो कि अपने बारे में सोचने का समय नहीं निकालते। छुट्टी होती है न जाने किसके लिए, टीवी के आगे बैठने के लिए, सोशल मीडिया में उलझे रहने के लिए। छुट्टी है खुद से मिलने के लिए, अपनी खुशी ढूंढने के लिए, अपनी शांति ढूंढने के लिए। जिस दिन आप एक दिन की छुट्टी करते हैं, शरीर को विश्राम देना, मन को शांत करना और थोड़ा समय निकाल कर अपने बारे में सोचना, कहाँ से चला हूँ, कहाँ पहुँचा हूँ, कहाँ जाना चाहता हूँ, ज़िंदगी को कहाँ देखना चाहता हूँ, क्या होना चाहता था, क्या हो गया, और अगर ऐसे ही चलता रहा तो आगे क्या होने वाला है। वही रिजल्ट मिलता रहेगा आपको जो अब तक आप करते रहे। अगर उस करते रहे को नहीं बदलोगे तो रिजल्ट भी नहीं बदलने वाला। बेहतर रिजल्ट के लिए हर दिन अपनी कीमत बनाइए, अपने आप को योग्य बनाइए, अपने आप को सक्षम बनाइए। और ये ध्यान रख लीजिए, बहुत सारे योग्य व्यक्ति होते हैं लेकिन अहंकार इतना बड़ा होता है कि उनकी सारी योग्यता को निगल जाता है उनका अहंकार। विनम्रता अपना नहीं पाते, न जाने कहाँ अकड़ जाएं, कहाँ झगड़ जाएं, कहाँ अटक के खड़े हो जाएं, किन से दुश्मनी बांध लें। जाना था आगे, पहुंच गए पीछे, तो शत्रु कोई और नहीं है आपका, आप ही तो अपने शत्रु हैं। आप अपने शत्रु मत बनिए, अपने दुश्मन मत बनिए, अपने मित्र हो सकते हो, अपने सखा बन सकते हो तो जरूर बनो। और अपना सखा बनना है तो अपने मन को अपना सखा बनाओ, अपनी इंद्रियों को अपना सखा बनाओ, अपने हृदय को अपना सखा बनाओ, अपने सोचने के तरीके को आप अपने अनुकूल बनाओ, सकारात्मक बनाओ, जिससे आपकी प्रगति हो, उस तरह का बनाओ ना। इसलिए कहा है कि तुम अपने शत्रु हो या अपने मित्र हो, देखो, क्योंकि इच्छाएं पूरी नहीं होती तो इंसान का क्रोध बढ़ता है, इच्छा पूरी हो जाए तो लोभ बढ़ता है। हर स्थिति में संतुलन बनाए रखना ही जीवन का पूर्ण योग है। जिसने स्वयं को जीत लिया वो तो खुद का मित्र बन गया, और जो नहीं खुद को जीत पाया तो बस वो अपना शत्रु बन गया।